जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online study uk में। Online study uk में हम बात करने वाले हैं class 9th एनसीईआरटी का। आज हमारा पांचवा चैप्टर है जीवन की मौलिक इकाई, ठीक है, फंडामेंटल यूनिट्स ऑफ लाइफ। काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टरों में से एक है ये, ठीक है, जिसमें से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो बने रहिए Online study uk के साथ। चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन में, ठीक है। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा शेयर जरूर कर देना सेशन को, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन की बात करें, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, सर्वप्रथम कोशिका की खोज किसने की थी, ठीक है। तो कोशिका की सर्वप्रथम खोज किसने करी थी? Who discovered the first cell? Robert Hooke, Leeuwenhoek, M, ठीक है, और टी श्वान, ठीक है। तो ये किसने करी थी? रॉबर्ट हुक ने करी थी, ठीक है। किसने? रॉबर्ट हुक के द्वारा कोशिका की खोज की गई थी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number two. Question number two की बात करें, कोशिका की खोज कब हुई? तो कोशिका की खोज कब हुई? When was the cell discovered? तो सेल डिस्कवर्ड कब हुई? तो ये हुई सोलह सौ पैंसठ, सोलह सौ चौहत्तर, अठारह सौ पचपन, उन्नीस सौ चालीस, ठीक है। 1665, 1674, 1855 और 1940 में, ठीक है। तो सेल कब डिस्कवर हुई? सेल की खोज, सेल की खोज हुई आपकी सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई रॉबर्ट हुक द्वारा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number three. Question number three की बात करें तो सेल कोशिका शब्द की उत्पत्ति से संबंधित वैज्ञानिक का नाम है, ठीक है। The name of the scientist related to the origin of the word cell is, ठीक है। तो कौन है? एम स्लीडेन तथा टी स्वान हो गए, ठीक है। वाटसन तथा क्रिक, नाल और रस्का, रॉबर्ट हुक, ठीक है। तो कौन है? सेल कोशिका शब्द से रिलेटेड जो वैज्ञानिक हैं वो हैं आपके रॉबर्ट हुक, ठीक है। कौन है? रॉबर्ट हुक हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number four. Question number four की बात करें तो कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? Who proposed the cell theory, ठीक है। तो जो सेल थ्योरी थी, कोशिका सिद्धांत था, उसका प्रतिपादन किस वैज्ञानिक ने किया, ठीक है। Robert Hooke, Leeuwenhoek, Johnson, Schleiden and Schwann, ठीक है। स्लाइडेन एवं स्वान, तो किसने किया था? ये किया था स्लाइडेन एवं स्वान के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर फोर आपका सही है, राइट है, ठीक है। तो कोशिका सिद्धांत का स्लाइडेन एंड स्वान ने प्रतिपादन किया था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, जीव द्रव्य की सर्वप्रथम खोज किसने की थी, ठीक है। जीव द्रव्य की, तो who discovered protoplasm for the first time, ठीक है। तो फर्स्ट टाइम पूछ रहा है, ठीक है। तो खोज किसने की थी? तो किसने की थी? पुरकिंजे ने, ठीक है, रॉबर्ट ब्राउन ने, रॉबर्ट हुक के द्वारा और विर्चो के द्वारा, ठीक है। तो इनमें से किसने की थी जीव द्रव्य की खोज? जीव द्रव्य की खोज किसने करी थी?
जीव द्रव्य की खोज जो करी थी, वास्तविक खोज जो करी थी डुजार्डिन ने करी थी, ठीक है, डुजार्डिन, डुजार्डिन के द्वारा की गई थी। एक साइंटिस्ट थे डुजार्डिन, इन्होंने को ये जो जीव द्रव्य है प्रोटोप्लाज्म है इसकी खोज की थी, लेकिन ऑप्शन में ये नहीं है, ठीक है। जो ऑप्शन में क्या है इसके निकट में जैसे क्वेश्चन पूछ रहा है तो क्वेश्चन में पूछ रहा है कि जीव द्रव्य की सर्वप्रथम खोज किसने करी थी, तो जीव द्रव्य जो शब्द था, ठीक है, जीव द्रव्य जो शब्द था वो नाम जो था जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म वो दिया था पुरकिंजे ने, ठीक है, जेई पुरकिंजे अठारह सौ उनतालीस में इन्होंने, अ, 1839 में इन्होंने, अ, ये नाम दिया था जीव द्रव्य, ठीक है, खोज डुजार्डिन ने की थी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है, तो the largest cell of the human body is, ठीक है, तो मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? तंत्रिका कोशिका यानी कि नर्व सेल, गुर्दा यानी कि कोशिका, ठीक है, किडनी सेल होगी, यकृत कोशिका, लीवर सेल और पेशी कोशिका मसल सेल, ठीक है, इनमें से कौन सी है मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका? तो कौन सी है? तंत्रिका कोशिका सबसे बड़ी कोशिका होती है, ठीक है, तंत्रिका कोशिका सबसे बड़ी तंत्र कोशिका होती है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number seven. Question number seven की बात करें तो जीव शरीर की रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई क्या है, ठीक है, what is the structure and functional units of the living body, ठीक है, कोशिका द सेल, ऊतक हो गया टिश्यू, जीव द्रव्य हो गया प्रोटोप्लाज्म और माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, ठीक है। तो कौन सा होता है जीव द्रव्य की जो जीव शरीर की रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई, ठीक है, स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट्स किसे लिविंग बॉडी में किसे कहते हैं, ठीक है, तो किसे कहते हैं, यह है आपका कोशिका को कहते हैं, ठीक है, सेल को किसे कहते हैं, सेल को कहते हैं, कोशिका को। नेक्स्ट हो गया question number eight. Question number eight की बात करें तो सबसे छोटा एक कोशिकीय जीव, ठीक है, एक कोशीय जीव कौन सा है, ठीक है, सबसे एक कोशीय जीव कौन सा है सबसे छोटा, तो which is the smallest single celled organism, ठीक है, तो ऑर्गेनिज्म कौन, कौन सा, कौन सा है, यीस्ट हो गया, जीवाणु बैक्टीरिया हो गया, अमीबा हो गया और माइकोप्लाज्मा हो गया, ठीक है। तो कौन सा है ये सबसे छोटा जो कोशिकीय जीव है, सबसे छोटा कोशिकीय जीव आपका माइकोप्लाज्मा है, ठीक है, माइकोप्लाज्मा है जो जीरो, अब लेंथ पूछता है तो अगर इसकी तो 0.1 से 0.3 एम एम इसका क्या होता है, डायामीटर होता है, ठीक है, डायामीटर होता है इसका। तो इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number nine. Question number nine की बात करें तो आत्महत्या का थैला कहलाता है, ठीक है, आत्महत्या, सुसाइड बैग इज कॉल्ड, ठीक है, तो सुसाइड बैग इज कॉल्ड तो किसे कहा जाता है, ये हो गया लवक, लाइसोसोम, रिक्तिका, वैकेंसी, ठीक है, और केंद्रिका यानी कि न्यूक्लियस, ठीक है। तो किसे कहा जाता है आत्महत्या की थैली? सुसाइड बैग is called किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है आपका लाइसोसोम को कहा जाता है, ठीक है। लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number ten. Question number ten की बात करें तो क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा, कौन सा कोशिकांग पाचक थैली कहलाता है? ठीक है, कहलाता है कौन सा कोशिकांग पाचक थैली कहलाता है? Which cell organelles is called digestive sac. तो डाइजेस्टिव सैक पाचक थैली कौन सा कहलाता है? आपका लवक हो गया, लाइसोसोम, रिक्तिका और केंद्रिका यानी कि न्यूक्लियस, ठीक है। इनमें से कौन सा कहलाता है? लाइसा जो आपका डाइजेस्टिव सैक होता है ये भी लाइसोसोम को ही कहा जाता है, ठीक है। लाइसोसोम को ही पाचक थैली कहा जाता है और डाइजेस्टिव सैक कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number eleven. Question number eleven की बात करें तो पादप कोशिका का रसोई घर कहा किन्हें कहा जाता है? पादप कोशिका का रसोई घर, what is called the kitchen of the plant cell, ठीक है। What is the called of the kitchen of the plant cell. Plant cell का किचन किसे कहा जाता है? तो लाइबो लाइसोसोम हो गया, राइबोसोम हो गया, हरित लवक हो गया और वर्णी लवक हो गया, ठीक है। तो किसे कहते हैं? ये कहते हैं आपका lysosome, ribosome, green lac and pigment, ठीक है। तो कौन सा होता है? ये होता है आपका हरित लवक, ठीक है। हरित लवक जो ग्रीन लैक होता है ये रसोई घर कहा जाता है, पादप कोशिका का प्लांट सेल का किचन कहा जाता है जो हमारा हरित लवक होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number twelve. Question number twelve की बात करें तो पादप कोशिका के सबसे बाहरी आवरण को क्या कहते हैं? पादप कोशिका के सबसे बाहरी आवरण को क्या कहते हैं? ठीक है, what is the outer most covering of a plant cell called, ठीक है। तो ए हो गया आपका कोशिका झिल्ली, सेल मेम्ब्रेन, ठीक हो गया, प्लाज्मा झिल्ली, प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गया, कोशिका भित्ति हो गया, सेल वॉल और केंद्रक झिल्ली यानी कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है। तो कौन सा होता है पादप कोशिका की सबसे बाहरी आवरण को क्या कहते हैं? तो बाहरी आवरण जो होता है आपका कोशिका भित्ति होती है। कौन सी होती है? कोशिका भित्ति होती है बाहरी आवरण, ठीक है, कोशिका भित्ति होती है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number thirteen. Question number thirteen की बात करें तो तारक केंद्र, तारक केंद्र का क्या कार्य है? ठीक है, तारक केंद्र का कार्य हो गया तो द फंक्शन ऑफ एस्टेरिक्स, ठीक है। तो एस्टेरिक्स का क्या कार्य है? ये हो गया डीएनए संश्लेषित करना, तुर्कु निर्माण हो गया, श्वसन हो गया, जनन हो गया, ठीक है। डीएनए सिंथेसिस, लॉजिक कंस्ट्रक्शन, ठीक है, और रिपायरेशन हो गया और रिप्रोडक्शन हो गया। तारक केंद्रक का क्या कार्य होता है? तो तारक केंद्रक का कार्य आपका तर्कु तंतु निर्माण होता है। क्या होता है? तर्कु तर्कु तंतु निर्माण होता है, ठीक है, तर्क तंतु निर्माण करना इसका कार्य होता है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट है question number 14। Question number 14 की बात करें तो केंद्रक में पाए जाते हैं, ठीक है, तो केंद्रक में पाए जाते हैं क्रोमोसोम, लाइसोसोम, राइबोसोम, इनमें से कोई नहीं। The nucleus is found in chromosome, lysosome, ribosome, none of these, ठीक है, तो केंद्रक में पाए जाते हैं। केंद्रक में क्या क्या पाए जाते हैं? केंद्रक में आपके पाए जाते हैं क्रोमोसोम पाए जाते हैं, ठीक है, क्रोमोसोम पाए जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number 15। Question number 15 हो गया, इनमें से कौन प्रोटीन निर्माण का केंद्र है? प्रोटीन निर्माण का कौन केंद्र कौन सा है? Which of the following is centre of protein formation? Centre of protein formation mitochondria, chloroplast, ribosome, lysosome, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, क्लोरोप्लास्ट हो गया, राइबोसोम्स हो गया, लाइसोसोम हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 है हमारा ये, ठीक है। तो इसका क्या होगा? ये होगा इनमें से प्रोटीन का निर्माण केंद्र आपका राइबोसोम होता है। क्या होता है? राइबोसोम में प्रोटीन का निर्माण होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 है, पादप कोशिका का कौन सा भाग निर्जीव होता है? पादप कोशिका का कौन सा भाग निर्जीव होता है? कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली, केंद्रक झिल्ली, प्लाज्मा झिल्ली। Which part of the of a plant cell is non living, ठीक है, तो which part of a plant cell is non living, ठीक है, cell wall, cell membrane, nuclear membrane, plasma membrane, ठीक है, तो कौन सा होता है? ये होता है आपका कोशिका भित्ति, ठीक है, कोशिका भित्ति, ये होता है आपका कोशिका भित्ति होता है जो निर्जीव भाग होता है, ठीक है, कोशिका भित्ति यानी कि सेल मेम्ब्रेन, ठीक है, सॉरी सेल वॉल होता है जो कोशिका भित्ति आपका, ठीक है, तो सेल वॉल आपका। क्वेश्चन नंबर 16 है हमारा। क्वेश्चन नंबर 16, पादप कोशिका का कौन सा भाग निर्जीव होता है? ठीक है, निर्जीव कौन सा होता है? कोशिका भित्ति यानी कि वॉल, सेल वॉल हो गया, कोशिका झिल्ली सेल मेम्ब्रेन हो गया, केंद्रक झिल्ली न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हो गया, प्लाज्मा झिल्ली प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गया, ठीक है। Which part of the cell non living, तो नॉन लिविंग कौन सा होता है? इसमें होता है आपका जो सेल वॉल होता है यानी कि कोशिका भित्ति जो होती है आपका निर्जीव होता है। पादप कोशिका में कौन सा भाग निर्जीव होता है? तो सेल वॉल यानी कि कोशिका भित्ति आपका निर्जीव होता है, ठीक है, निर्जीव होता है। नेक्स्ट हो गया question number 17। Question number 17 है तारककाय पाया जाता है, ठीक है, the star is found is, तारककाय पाया जाता है कोशिका द्रव्य में, गुणसूत्र में, केंद्रक में, केंद्रिका में, ठीक है। द साइटोप्लाज्म हो गया और क्रोमो, क्रोमोसोम्स हो गया इन द न्यूक्लियस में और इन द न्यूक्लियस, ठीक है। तो किस में पाया जाता है? केंद्रक में, केंद्रिका में, ठीक है। तो गुणसूत्र में और किस कोशिका द्रव्य में, तारककाय किस में पाया जाता है? तो कोशिका द्रव्य में पाया जाता है ये, ठीक है। कोशिका द्रव्य यानी कि साइटोप्लाज्म में पाया जाता है, कोशिका द्रव्य में क्या पाया जाता है? तारकाय पाया जाता है, ठीक है, कोशिका द्रव्य में। इसके बाद हमारा नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 हो गया वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली कहते हैं, वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली कहते हैं कोशिका द्रव्य को, केंद्रक को, कोशिका झिल्ली को और इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो जो characteristically permeable membrane is called, ठीक है, to cell fluid, to the nucleus, to the cell membrane, none of these. वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली कहते हैं। तो वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली आपका क्या किसे कहते हैं? कोशिका झिल्ली को कहते हैं, ठीक है। कोशिका झिल्ली द सेल मेम्ब्रेन को कहते हैं, कोशिका झिल्ली को, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें, पीले, नारंगी अथवा लाल रंग के रंजकों में कौन सा पदार्थ पाया जाता है, ठीक है। पीला हो गया, लाल हो गया, नारंगी हो गया, इन रंजकों में कौन सा पिगमेंट पाया जाता है, ठीक है। Which substance is found yellow organs, yellow, orange and red pigments, ठीक है। तो कौन सा होता है इनमें? आपका कैरोसिन हो गया, सेफ्रानिन हो गया, मेल, मेथालिन हो गया, मेथालिन ब्लू, और इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीज, ठीक है। तो पीले, नारंगी और लाल रंग में रंजक कौन सा पदार्थ पाया जाता है, ठीक है। तो कौन सा पाया जाता है इसमें? इसमें पाया जाता है आपका कैरोसिन, ठीक है, कैरोसिन पाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें, केंद्रक द्रव्य में मुख्यतः कितने प्रकार की रचनाएं पाई जाती हैं? What are the main type of the composition found in the nucleus, ठीक है। तो 2, 4, 5 और 3, ठीक है। तो केंद्रक द्रव्य में कितने प्रकार की रचनाएं पाई जाती हैं? Composition found in the nucleus, ठीक है। तो कितने टाइप की होती हैं ये? ये होती हैं आपकी 2 टाइप की होती हैं, ठीक है। कितने? 2 टाइप की होती हैं। नेक्स्ट हो गया क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 21, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 21 है हमारा, निम्नलिखित जीवों पर, ठीक है, निम्नलिखित जीवों पर विचार कीजिए। अमीबा, कवक, फंजाई, बैक्टीरिया और पैरामीशियम। उपयुक्त जीवों में कौन सा से बहुकोशिक यानी कि मल्टी सेल्यूलर जीव हैं? ठीक है, consider the following organism amoeba, fungi, bacteria और पैरामीशियम, ठीक है, which of the above organism and multi cellular organism, ठीक है। तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म कौन से हैं इनमें, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बताने हैं, ठीक है। तो कौन से हैं आपको, जो मल्टी सेलुलर आपका जो जीव है इसमें वो है आपका कवक यानी कि फंजाई, ठीक है। केवल दो स्टेटमेंट आपका सही है, केवल फंजाई जो होता है आपका बहुकोशिक जीव है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया question number 22। Question number 22 की बात करें तो सूची फर्स्ट से सूची सेकंड को मिलाना है, जिसमें आविष्कारक दिए गए हैं सूची फर्स्ट में, और फिर आविष्कारक हो गया, आविष्कार और आविष्कारक, ठीक है। तो खोज, कोशिका की खोज की बात करें, ठीक है, कोशिका की खोज और तालाब, जो सर्वप्रथम तालाब के जल में स्वतंत्र रूप से जीवित कोशिकाओं की खोज, ठीक है। तो ये इनमें से कौन से होंगे, ठीक है। तो ये आपने बताने हैं। कोशिका की खोज आपने किसने की थी, ये रॉबर्ट हुक ने की थी, ठीक है। तो रॉबर्ट हुक के द्वारा कौन सी की गई थी, तो ए का आपका चार ऑप्शन है, ठीक है, ए का एक, एक ही इसमें है, तो चार ऑप्शन वाला यही है सेकंड वाला, ठीक है। तो सेकंड आपका सही है, ए का चार है। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक के द्वारा आपका सर्वप्रथम तालाब के जल में स्वतंत्र रूप से जीवित कोशिका की खोज किसने की थी, ल्यूवेन हॉक के द्वारा की गई थी। और केंद्रक की खोज किसने करी थी, केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने करी थी, ठीक है। और ब्लैक रिएक्शन विधि का जो करा था, ब्लैक रिएक्शन विधि आपका किसने करी थी, ब्लैक रिएक्शन विधि आपका करी थी नंबर तीन कैमिलो गोल्जी ने, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हो गया, इसकी बात करें क्वेश्चन नंबर 23 है, कोशिका के अध्ययन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक स्टेटमेंट है, जेई पुरकिंजे ने कोशिका में स्थित तरल जैविक पदार्थ प्रोटोप्लाज्म को जीवद्रव्य नाम दिया। एम स्लिडीन और टी स्वान का संबंध कोशिका सिद्धांत से है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है, ठीक है। With reference the study of cell consider the following statement. J E Purkinje named the liquid biological material present in the cell, यानी कि उसे क्या कहा उसने, प्रोटोप्लाज्मा, प्रोटोप्लाज्मा उसने नाम दिया, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट हो गया M Schleiden T Schwann are concerned with the cell theory, ठीक है। Which of the correct statement is, ठीक है, तो करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, और नहीं एक और ना ही दो, ठीक है। तो कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है? स्टेटमेंट आपके दोनों सही हैं, एक और दो, ठीक है, एक और दो दोनों सही हैं, क्योंकि जो एम स्लिडीन थे, ठीक है, जो आपके एम स्लिडीन थे, इन्होंने और एम स्लिडीन और टी स्वान ने किस कोशिका के विषय जो सिद्धांत था वो कोशिका थ्योरी थी उसके विषय में दिया था। और जो आपके जेई पुरकंजे थे उन्होंने 1839 में कोशिका में स्थित तरल जैविक पदार्थ के जीवद्रव्य नाम दिया था उन्होंने, परंतु जो खोज की थी को, कोशिका में उसकी, ठीक है, जैविक पदार्थ की, उसको जीव द्रव्य का जो खोज करी थी वो थी डुजार्डिन ने, ठीक है। तो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप हमारे टेलीग्राम चैनल में भी जुड़ सकते हैं Online study uk में, ठीक है, तो वहाँ पे आपको कुछ पीडीएफ मिल जाएंगी काफ़ी महत्वपूर्ण, ठीक है। तो बने रहिए और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching, like share subscribe करें Online study uk को। Thank you. Next चैप्टर जो होगा हमारा वो होगा ऊतक, टिश्यूज, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है वो भी, जल्दी हम इसको तैयार करवा देंगे, ठीक है। तो शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद। जय हिंद, जय uttarakhand.